Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो अब गाइस आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Phantom Luncheon, जो कि एक British writer sir Hector Hugh Munro के द्वारा लिखा गया है, जिन्हें कि मोस्टली उनके पेन नेम या उनके सूडो नेम Saki के नाम से ही ज़्यादातर जाना जाता है। सो नाउ एज यूजुअल मैं इस पर्टिकुलर वीडियो को भी डायरेक्टली शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ बेसिक फैक्ट्स या बातें बता देना चाहता हूँ, और प्लस इसके साथ ही मैं आप लोगों को इस स्टोरी के पहले ही कुछ मेजर कैरेक्टर से इंट्रोड्यूस करवा देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को ज़रा सा भी कन्फ्यूजन ना हो और इस स्टोरी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। सो नाउ इस स्टोरी का सबसे पहला इंपॉर्टेंट फैक्ट तो ये है कि इस स्टोरी को इसे हेक्टर ह्यू मुनरो के द्वारा ही लिखा गया है, जो कि एक ब्रिटिश राइटर थे, और फिर ईयर 1916 में इसे हेक्टर ह्यू के ही एक short story के कलेक्शन जिसका नाम the toys of peace and other stories था, तो उसमें इसे पब्लिश कर दिया गया। फिर इस टॉपिक का दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि ये वर्क एक बहुत ही छोटी सी short story है जिसे कि सिर्फ छः पेजेस में ही लिखा गया है, और इस पूरे स्टोरी के दौरान हेक्टर ह्यू मुनरो एक काफ़ी ह्यूमरस मैनर में या एक काफ़ी फनी मैनर में उन्होंने एडवर्डियन पीरियड के सोसाइटी को और उनके कल्चर को और प्लस उनके फ्लॉज और उनके ड्रॉबैक्स को उन्होंने एक काफ़ी ह्यूमरस मैनर में उन्हें मॉक किया है या उनका मजाक उड़ाया है। और लास्टली रही बात इस स्टोरी के टाइटल की, तो इस स्टोरी का जो टाइटल है The Phantom Luncheon, तो इसमें फैंटम का मतलब है कोई डरावनी चीज़ या कोई डरावनी इमेज, जैसा कि कोई भूत देख लेना या फिर कोई और हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस। और लंचियन का मतलब है एक फॉर्मल लंच, यानी इस स्टोरी में क्या होता है कि तीन बहनें जिन्हें कि स्मिथली डब्स कहा जाता है, तो ये तीनों बहनें एक बहुत ही ग्रीडी यानी लालची किस्म की होती हैं और काफ़ी अमीर होने के बावजूद भी ये हमेशा जहाँ पर भी फ्री का हाई क्वालिटी खाना मिल रहा होता है तो वहाँ पर ये तीनों बहनें पहुँच जाती हैं। इसलिए इस स्टोरी की जो प्रोटागनिस्ट जिनका नाम लेडी ड्रैकमैंटन होता है, तो वो इन तीनों बहनों को वो एक दिन एक काफ़ी महंगे होटल में लंच के लिए बुलाकर वो उन्हें बेवकूफ़ बना देती हैं और सारा बिल इन तीनों बहनों को लास्ट में जाकर पे करना पड़ जाता है। इसीलिए लंच उनके लिए एक काफ़ी हॉरिफाइंग एक्सपीरियंस होता है। तो चलिए अब ये तो हो गया इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन, और अब हम चलते हैं इसके कैरेक्टर्स की ओर। सो नाउ इस स्टोरी के सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं उनका नाम है सर जेम्स ड्रेकमैंटन। तो अब देखिए सर जेम्स ड्रेकमैंटन जो हैं तो ये पार्लियामेंट के ही एक मेंबर होते हैं और ये अपनी वाइफ जिनका नाम लेडी ड्रेकमैंटन होता है तो वो उनसे ये रिक्वेस्ट करते हैं कि लेडी ड्रेकमैंटन स्मिटली डब्स नाम के तीन बहनों को वो अपने साथ किसी महंगे से होटल में ले जाकर वो उन्हें लंच करवाएं और वो उन्हें अच्छे से होस्ट करें, क्योंकि सर जेम्स ड्रेकमैंटन का ये मानना था कि स्मिथली डब सिस्टर्स के पूरे परिवार वाले वो उन्हें वोट दिलवाने में काफ़ी मदद करते हैं। इसीलिए वो ये चाहते हैं कि उनकी वाइफ स्मिथली डब सिस्टर्स को अच्छे से होस्ट करे और वो उन्हें किसी अच्छे से होटल में लंच करवाए। फिर इस स्टोरी की दूसरी जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर हैं उनका नाम है लेडी ड्रेकमैंटन, जो कि सर जेम्स ड्रेकमैंटन की ही वाइफ होती हैं और मिली नाम की एक लेडी की बहन। तो अब जैसा कि इस स्टोरी के टाइटल को समझाते वक्त ही मैंने आप लोगों को पहले ही ये बता दिया था कि लेडी ड्रेकमैंटन इस स्टोरी की मेन कैरेक्टर या प्रोटैगनिस्ट हैं, जो कि स्मिथली डब सिस्टर्स को लास्ट में जाकर वो उन्हें बेवकूफ़ बना देती हैं और वो उन्हें एक ज़ोरदार शॉक देती हैं। फिर इस स्टोरी की तीसरी जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स हैं तो उनका नाम है स्मिथली डब सिस्टर्स, जो कि बहुत ही ग्रीडी या लालची किस्म की होती हैं और जहाँ पर भी फ्री का खाना, हाई क्वालिटी खाना मिल रहा होता है या सर्व किया जा रहा होता है तो वहाँ पर ये तीनों बहनें आकर मंडराने लगती हैं या वहाँ पर भटकने लगती हैं। और फाइनली इस स्टोरी के आखिरी जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है उसका नाम है मिली, जो कि लेडी ड्रेकमैंटन की ही बहन होती है और वो हूबहू अपनी बहन लेडी ड्रेकमैंटन की तरह ही दिखाई देती है। यानी ये दोनों बहनें बिल्कुल एक जैसी ही दिखाई देती हैं और इनमें ज़रा सा भी फ़र्क नहीं होता है। तो चलिए अब ये तो हमने डिस्कस कर लिया इस स्टोरी से रिलेटेड काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा टॉपिक है The Phantom Luncheon, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इस स्टोरी की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि सर जेम्स ड्रेकमैंटन नाम के एक व्यक्ति जो कि पार्लियामेंट के एक मेंबर होते हैं, तो वो अपनी वाइफ लेडी ड्रेकमैंटन से ये कहते हैं कि स्मिथली डब्स नाम की जो तीन सिस्टर्स हैं ना, तो वो तीनों सिस्टर्स अभी इस टाउन में ही मौजूद हैं और मैं ये चाहता हूँ कि तुम उन्हें यानी उन तीनों बहनों को किसी महंगे से होटल में ले जाकर उन्हें लंच करवाओ और उन्हें एंटरटेन करो, क्योंकि उनकी पूरी फैमिली वोटिंग के टाइम पे या इलेक्शंस के टाइम पे वो हमारे लिए काफ़ी सारे वोट्स कलेक्ट करने में मदद करते हैं। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर उनसे ये कहती हैं कि मैं आज तक सिर्फ दो या तीन बार ही स्मिथली डब सिस्टर से मिली हुई हूँ, बट उनका जिस तरह से बिहेवियर है ना, तो मैं उन्हें होस्ट करना या एंटरटेन करना तो दूर, मैं तो उन्हें किसी होटल में लेकर नहीं जाना चाहती हूँ। तो सर जेम्स फिर अपनी वाइफ से ये कहते हैं कि मुझे पता है कि स्मिथली डब सिस्टर्स हमारे लिए उतना भी कुछ ज़्यादा वोट कलेक्ट नहीं कर पाते हैं या वो उतना भी कुछ ज़्यादा लोगों को इन्फ्लुएंस नहीं कर पाते हैं, बट उनके फैमिली के कई मेंबर्स जैसे कि उनके एक अंकल वो हमारे वार्ड कमेटी के ही एक इंपॉर्टेंट मेंबर हैं, फिर उनके एक और अंकल वो हमारे कुछ लेस इंपॉर्टेंट मीटिंग्स में स्पीच देते हैं। तो इस तरह के लोग अक्सर रिटर्न में या बदले में वो कुछ एक्सपेक्ट भी करते हैं।
तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर अपने हस्बैंड के इस एक्सपेक्ट वाले वर्ड को मॉक करते हुए वो अपने हस्बैंड से ये कहती हैं कि स्मिथली डब सिस्टर्स जो हैं तो वो एक्सपेक्ट नहीं करती, बल्कि वो तो सीधा लोगों के मुंह पर ही मांग लेती हैं। मैं उन्हें अच्छी तरह से जानती हूँ, वो मेरे क्लब से ही बिलोंग करती हैं और जब भी खाने का समय होता है, लंच का टाइम होता है, तो तभी ये तीनों बहनें वहाँ क्लब की लॉबी में आकर ये वहाँ पर भटकने लगती हैं, मंडराने लगती हैं और इनके आंखों में सिर्फ खाना ही दिखाई देता है। और अगर गलती से भी मैंने इनके सामने लंच के लिए कह दिया तो वो सीधे मुझे टैक्सी में पकड़कर वो रिट्स या डिओडोने नाम के होटल के लिए ड्राइवर को चिल्लाने लगती हैं और मुझे पता भी नहीं चलता है कि आखिर हो क्या रहा है। और ये तीनों बहनें खुद ही सब कुछ प्लान कर लेती हैं कि उन्हें क्या खाना है, कहाँ खाना है और मुझे बस बिल पे करना होता है। तो अब इतना सब कुछ स्मिथली डब सिस्टर्स के बारे में सुनने के बाद भी सर जेम्स फिर भी अपनी वाइफ से इंसिस्ट करते हैं कि मैं ये चाहता हूँ कि तुम उन्हें किसी अच्छे से होटल में ले जाकर उन्हें लंच कराओ। तो लेडी ड्रेकमैंटन फाइनली अपने हस्बैंड को ये रिप्लाई देती हैं कि मैंने आज तक बहुत से गेस्ट को एंटरटेन किया है, जैसे कि जोनसेस, ब्राउन्स, ल्यूब्रिकॉफ और पता नहीं कितनों को जिनका कि मुझे नाम भी याद नहीं है। बट पता नहीं क्यों इन स्मिथली डव सिस्टर्स को एंटरटेन करना ना मुझे बहुत ही ज़्यादा सफोकेटिंग और टॉर्चरस लगता है। क्या आप सोच भी सकते हैं कि पूरे एक घंटे तक मुझे उनका टॉर्चर सहना पड़ेगा और एक घंटे तक वो बस बिना रुके वो मेरे सामने खाना खाती रहेंगी। तो अब सडनली फिर लेडी ड्रेकमैंटन क्या करती हैं, वो अपनी सिस्टर मिली से, जो कि उनके बगल में ही बैठी होती है, तो वो उससे ये कहती हैं कि मिली, तुम इन्हें क्यों नहीं अटेंड करती लंच के लिए, तुम भी तो इन्हें लंच के लिए अटेंड कर सकती हो या इन्हें होस्ट कर सकती हो। तो मिली उन्हें रिप्लाई देती है कि मैं तो उन्हें जानती भी नहीं, तो मैं उन्हें लंच के लिए कैसे होस्ट कर सकती हूँ। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर उसे कहती हैं कि जानती हो मिली, लोग अक्सर ये कहते हैं कि हम दोनों बहनों में ज़रा सा भी अंतर नहीं है और हम दोनों बिल्कुल एक जैसे ही दिखते हैं। और इसके अलावा एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैंने अपनी पूरी लाइफ में मैंने स्मिथली डब सिस्टर्स को आज तक सिर्फ दो ही बार अटेंड किया है, इसलिए अगर तुम मेरी जगह पर चली भी जाओ तो वो तुम्हें पहचान भी नहीं पाएंगी। तो इतना इंसिस्ट करने के बाद भी मिली अपनी बहन लेडी ड्रेकमैंटन को मना कर देती है और वो उन्हें ये कहती है कि पागल मत बनो डियर, मुझे भी कल क्लार्टन नाम के एक होटल में मुझे कुछ लोगों के साथ लंच के लिए जाना है और फिर परसों मुझे यहाँ से यानी इस टाउन से मुझे निकलना भी है, तो इसीलिए मैं तो ये सब नहीं कर सकती। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर उससे कहती है कि अच्छा ठीक है, तुम मुझे बस ये बताओ कि कल तुम लंच के लिए क्लार्टन होटल में कितने बजे पहुंच रही हो।
तो मिली उनसे ये कहती है कि बारह बजे। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर ये कहती हैं कि अच्छा ठीक है, अब कल मैं ही स्मिथली डब सिस्टर्स के साथ लंच के लिए जाऊंगी और ये लंच पार्टी एक बहुत ही फ़नी या एंटरटेनिंग होने वाला है और एटलीस्ट मैं तो इस पार्टी को बहुत ही इंजॉय करूँगी। और इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती हैं। तो अब अगले दिन लेडी ड्रेकमैंटन फिर क्या करती हैं, वो अपने अपीयरेंस को या अपने लुक्स को वो थोड़ा सा चेंज कर लेती हैं, जैसे कि वो अपने बालों को थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल में सेट करती हैं, फिर वो अपने सिर पर भी एक हैट रख लेती हैं और फिर कुछ और माइनर चेंजेस करने के बाद वो अपने क्लब पहुंचती हैं और वहां पर पहुंचकर वो स्मिथली डब सिस्टर्स को ग्रीट करती हैं। तो स्मिथली डब सिस्टर्स पहले तो वो उन्हें देखकर थोड़ा सा डाउट ज़रूर करती हैं क्योंकि उनका लुक थोड़ा सा चेंज होता है। बट फिर जैसे ही लेडी ड्रेकमैंटन उन्हें ये कहती हैं कि कार्लटन होटल लंच के लिए कैसा रहेगा, तो वो तीनों सिस्टर फिर बिना कुछ सोचे वो एकदम से काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती हैं और वो फिर आपस में ही वो तीनों सिस्टर्स ये डिसाइड करने के बाद वो ये कहती हैं कि चलो आज हम सभी लोग वहाँ लंच करने के लिए चलते हैं। जिसके फिर कुछ ही समय के बाद लेडी ड्रेकमैंटन और स्मिथली डब्स वो सब कार्लटन होटल में पहुंच जाते हैं और वहां पहुंचते ही वो तीनों काफ़ी सारे एक्सपेंसिव डिशेस को, जैसे कि baked meat, caviar fish, high quality wine और इस तरह के और कई सारे एक्सपेंसिव डिशेस को वो तीनों ऑर्डर कर देती हैं। और जैसे ही उनके पास फिर खाना पहुंचता है तो वैसे ही वो खाने को शुरू कर देती हैं और एक के बाद एक, एक के बाद एक वो अगले डिश को खाती चली जाती हैं। बट तभी फिर उन स्मिथली डब सिस्टर्स में से एक सिस्टर जिसका नाम सिसिलिया स्मिथली डब होता है, तो वो ये कहती हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि अगर इंश्योरेंस एक्ट को थोड़ा और बेहतर तरीके से समझा जाए तो उसकी जो अभी प्रेजेंट अनपॉपुलैरिटी है ना वो ख़त्म हो जाएगी। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर ये कहती हैं कि क्या सच में, अब मुझे तो ये सब नहीं पता क्योंकि मैं पॉलिटिक्स के बारे में उतना कुछ जानती भी नहीं हूँ और ना ही मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट है। तो ये सुनकर वो तीनों बहनें फिर अपने टर्किश कॉफ़ी को नीचे रख के वो लेडी ड्रेकमैंटन को घूरने लगती हैं और वो फिर उनसे ये कहती हैं कि आप ज़रूर मजाक कर रही हैं, नहीं? तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर ये कहती हैं कि मैं तो पॉलिटिक्स में बिल्कुल ही अनाड़ी हूँ और मैं तो एक कॉइन को टॉस करके भी एक सही डिसीजन नहीं ले सकती और वैसे भी मेरे पास खुद के भी बहुत सारे काम होते हैं और मैं उनमें ही बिजी रहती हूँ। तो फिर उनमें से एक दूसरी स्मिथली डब सिस्टर जिसका नाम अमेंडा होता है, तो वो फिर लेडी ड्रेकमैंटन से ये कहती है कि मैंने तो ऐसा सुना है कि आपने एक बार काफ़ी अच्छी तरीके से आपने इंश्योरेंस एक्ट के ऊपर एक स्पीच दिया था एक सोशल इवनिंग में। तो अब तभी फिर लेडी ड्रेकमैंटन क्या करती हैं, अब यहाँ से या इस पॉइंट से वो अपने ड्रामे को शुरू कर देती हैं और फिर अचानक से वो उन तीनों बहनों को इतने अजीब तरीके से घूरने लगती हैं और फिर सडनली वो उनसे कहती हैं कि मुझे याद नहीं आ रहा कि मैं हूँ कौन, मुझे लगता है कि शायद मैं मेमोरी लॉस से सफ़र कर रही हूँ, मुझे बस इतना याद है कि आप तीनों मुझसे कहीं पर मिली थी और आपने मुझे यहाँ पर आने के लिए इनवाइट किया था और मैंने उस इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया था।
बट अब उसके आगे मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा कि मैं कौन हूँ। तो वो तीनों बहनें फिर काफ़ी इंटेंस होकर वो उनसे ये कहती हैं कि हमने आपको यहाँ पर लंच के लिए नहीं बुलाया, बल्कि आपने हमें यहाँ पर लंच के लिए बुलाया। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर से ये कहती हैं कि मुझे याद है कि आप लोगों ने मुझसे ये कहा था कि चलो कार्लटन होटल चलते हैं, वहाँ लंच काफ़ी अच्छा मिलता है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ यहाँ पर आ गई। बट अब मुझे ये याद नहीं आ रहा कि मैं आखिर इस धरती पे हूँ कौन, मेरी पहचान क्या है। तो वो तीनों स्मिथली डब सिस्टर्स फिर एक साथ एक ही आवाज़ में वो ये कहती हैं कि आप लेडी ड्रेकमैंटन हो। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर उनसे कहती हैं कि आप लोग अब मजाक मत करो, मैं लेडी ड्रेकमैंटन को अच्छी तरह से जानती हूँ, वो मेरी तरह बिल्कुल भी नहीं है। और देखिए आप लोगों ने जैसे ही लेडी ड्रेकमैंटन का नाम मेंशन किया, वो खुद भी यहाँ पर इस होटल में आ गई। तो अब देखिए लेडी ड्रेकमैंटन यहाँ पर क्या करती हैं, वो अपने आइडेंटिटी को भूलने की एक्टिंग करने लगती हैं ताकि वो स्मिथली डब सिस्टर्स को एक सबक सिखा सके। और आप लोगों को याद है कि मिली यानी लेडी ड्रेकमैंटन की बहन भी, वो भी कार्लटन होटल में आने वाली थी 12 बजे कुछ लोगों के साथ लंच करने के लिए। तो अब लेडी ड्रेकमैंटन क्या करती हैं, वो अपनी असली पहचान को छुपाकर वो मिली की तरफ पॉइंट करते हुए वो उनसे ये कहती हैं कि ये देखो लेडी ड्रेकमैंटन भी यहाँ पर आ गई। और इस तरह से वो अपने स्टोरी को साबित कर देती हैं कि वो लेडी ड्रेकमैंटन नहीं है और वो अपने पहचान को छुपाने में कामयाब हो जाती हैं। तो वो तीनों स्मिथली डब सिस्टर्स जब मिली को ही लेडी ड्रेकमैंटन समझ लेती हैं तो वो फिर अंदर से काफ़ी ज़्यादा डर जाती हैं और वो फिर असली लेडी ड्रेकमैंटन से ही पूछती हैं कि अगर वो लेडी ड्रेकमैंटन है तो फिर तुम कौन हो। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर उनसे कहती है कि वही तो मैं आपसे कह रही हूँ कि मुझे याद ही नहीं आ रहा कि मैं हूँ कौन और मेरी आइडेंटिटी क्या है। तो स्मिथली डब फिर उनसे कहती हैं कि आप हमारे क्लब में आई थी और हमसे क्लार्टन होटल के बारे में पूछ रही थी। तो लेडी ड्रेकमैंटन फिर उनसे कहती हैं कि अच्छा क्या आप मुझे अपने क्लब का नाम बता सकती हैं। तो वो फिर उनसे कहती हैं the new didactic club Kelly Street. तो अब लेडी ड्रेकमैंटन यहाँ पर वो फिर से ऐसे एक्टिंग करती हैं जैसे कि उन्हें कुछ याद आ गया और वो फिर उनसे कहती हैं कि ओ अच्छा अच्छा द न्यू डिडैक्टिक क्लब, मुझे याद आ गया कि मैं कौन हूँ, थैंक यू सो मच, मुझे याद आ गया कि मैं एलन निगल हूँ जो कि न्यू डायडेक्टिक क्लब में ब्रास पॉलिशिंग ग्रुप की ही एक मेंबर हूँ और अक्सर मैं वहाँ जाती रहती हूँ और वहीं पर मैंने लेडी ड्रेकमैंटन को भी देखा हुआ था। थैंक यू सो मच कि आपने मुझ पर इतना फेवर किया और आपने मुझे इतना अच्छा लंच भी खिलाया। अब चलिए वैसे भी अब बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है और अब मुझे वाइट हॉल भी जाना है पॉलिशिंग के लिए, सो इसीलिए मैं अब चलती हूँ, थैंक यू वंस अगेन। और इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती हैं और वो उन तीनों सिस्टर्स को बेवकूफ़ बना देती हैं। और अब स्मिथली डब सिस्टर्स जब होटल के बिल्स को देखती हैं तो उन्हें फिर रोना आ जाता है क्योंकि उन्होंने पहली बार अपने पैसे से किसी और को खिलाया होता है। जिसके बाद फिर स्मिथली डब सिस्टर्स पॉलिटिक्स को छोड़ देती हैं और वो फिर अच्छा काम करना शुरू कर देती हैं।
तो इस तरह से वीडियो ख़त्म होता है एंड I hope कि आपको ये short story अच्छे से समझ आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप comment करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.